Around us pure कि हमारे चारों तरफ जो भी मटीरियल मटीरियल है। अब देखो मैटर क्या होता है, इसको जानना ज़रूरी है। मैटर का मतलब है जो भी आपके आसपास है, आपका फ़ोन, आपका लैपटॉप, वॉट जो भी आपके आसपास है वो प्योर है कि नहीं है। मतलब कि जो भी मटेरियल आपके पास है वो प्योर फॉर्म में है कि इम्प्योर फॉर्म में है। इस चीज़ को इस चैप्टर में हम देखेंगे कि प्योर फॉर्म क्या होती है किसी भी चीज़ की और इम्प्योर फॉर्म क्या होती है। तो देख, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, आपके आसपास कोई भी चीज़ प्योर होती है तो वो किस किस तरीके की करेक्टरिस्टिक्स रखती है, इम्प्योर चीज़ कैसी कैसी चीज़ें अपने पास में रखती है। तो हमने क्या किया कि एक शीट पे हमने सॉइल ली और एक शीट पे हमने लिया शुगर। तो एक शीट पे सॉइल और एक एक शीट पे आपने शुगर को रख लिया। रखने के बाद में एक मैग्नीफाइंग ग्लास लिया। मैग्नीफाइंग ग्लास से क्या किया आपने, चेक किया उसके पार्टिकल्स को। शुगर के जो पार्टिकल्स थे वो आपके सेम सेम पार्टिकल्स होंगे पूरे के पूरे। आपने जितना भी सैंपल लिया उसमें जितने भी पार्टिकल्स होंगे वो एग्जैक्टली सेम होंगे। लेकिन सॉइल में ऐसा नहीं होगा। सॉइल के अंदर हर पार्टिकल अलग साइज़ का होगा। इनफैक्ट सॉइल के अंदर सिर्फ सॉइल नहीं होगी, इसके अंदर इंसेक्ट्स भी प्रेजेंट होंगे, डिफरेंट कलर का होगा, कोई डिफरेंट शेप का होगा, डिफरेंट साइज़ का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ तो निकल के आती है कि इन दोनों में से जो प्योर चीज़ है, जैसे कि आपने शुगर लिया था वो एक प्योर सब्सटेंस है, सिर्फ और सिर्फ शुगर ही प्रेजेंट है। लेकिन सॉइल क्या है, सॉइल के अंदर सॉइल के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आप बोल सकते हो कि ये प्योर सब्सटेंस नहीं है, ये एक इम्प्योर सब्सटेंस है। तो हमारे चारों तरफ जो भी मटीरियल मिलता है वो ज़रूरी नहीं है कि वो प्योर फॉर्म में ही मिले, वो आपको इम्प्योर फॉर्म में भी मिल सकता है और प्योर फॉर्म में भी मिल सकता है। इसी चीज़ को डिटेल में इस चैप्टर में हम देखेंगे। तो आगे फर्दर मूव करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्योर सब्सटेंसेस की। देखो प्योर सब्सटेंसेस जो होते हैं हमारे चारों तरफ वो दो फॉर्म में मिल सकते हैं। या तो वो मिल सकता है आपको एलिमेंट की फॉर्म में और या फिर वो मिल सकता है आपको कंपाउंड की फॉर्म में। अभी मैं आपको समझाता हूँ कि एलिमेंट का मतलब क्या है और कंपाउंड का मतलब क्या है। देखिए हमारे नेचर के अंदर वन वन एट टाइप के एलिमेंट्स हैं, जैसे hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, ये क्या है, एलिमेंट्स हैं। और एलिमेंट्स एक दूसरे से केमिकली क्या होते हैं, कंबाइंड होते हैं। तो जो केमिकली कंबाइंड होते हैं तो जैसे कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अगर केमिकली मिला दिया जाऊँ तो क्या मिलेगा, एच टू ओ, पानी मिलेगा हमको। तो फिर वो बन जाते हैं आपके कंपाउंड्स। तो ये चीज़ आपको नोटिस करनी है, यहाँ पे ये चीज़ नोट करनी है आपको कि एलिमेंट्स की फॉर्म में या तो कोई चीज़ फिक्स हो या फिर वो कंपाउंड की फॉर्म में मिले तो वो फॉर्म उसकी प्योर फॉर्म होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं a pure substance is one which is made up of only one kind of particle. अब ये पार्टिकल क्या होता है, पार्टिकल या तो एलिमेंट हो सकता है या फिर कंपाउंड हो सकता है। ये याद रखना है कि हाइड्रोजन, जैसे मैं बोलता हूँ कि किसी भी कंटेनर में हाइड्रोजन, ये एक कंटेनर है, इसके अंदर हाइड्रोजन है, तो सिर्फ अगर हाइड्रोजन हाइड्रोजन ही है तो ये एक pure form of the hydrogen है। एक कंटेनर है जिसके अंदर मैं बोलता हूँ कि पानी है, वाटर है, एच टू ओ है, तो सिर्फ H two O compound present है, तो यहाँ पे ये pure form of H two O होगी। तो प्योर सब्सटेंस जो होते हैं वो दो फॉर्म में मिल सकते हैं, या तो एलिमेंट्स की फॉर्म में या कंपाउंड्स की फॉर्म में मिल सकते हैं। ओके, जैसे सल्फ़र का एग्जांपल ले लेते हैं। सल्फ़र अगर आपने लिया है किसी भी कंटेनर में तो सिर्फ सल्फ़र मिले, सिर्फ और सिर्फ उस कंटेनर के अंदर क्या मिले, सल्फ़र आपको मिले, तो वो एक एलिमेंट है सल्फ़र, और सल्फ़र ही प्रेजेंट है, तो ये एक pure form of the sulphur है। That's it, okay. Water का भी मैंने आपको बताया कि वाटर जो है वो एक कंपाउंड है और हाइड्रोजन जो है अकेला वो एक एलिमेंट है। तो प्योर फॉर्म दो फॉर्म में मिल सकता है, तो एलिमेंट की फॉर्म में या कंपाउंड की फॉर्म में। तो एलिमेंट क्या होता है मैंने आपको बता दिया, जितने भी आपके हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम जो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन के अंदर, पीरियोडिक टेबल के अंदर हम पढ़ते हैं वो एलिमेंट्स होते हैं। जब एलिमेंट्स केमिकली, ध्यान से सुनना, इस पॉइंट को याद रखना, केमिकली मिल जाए, जैसे हाइड्रोजन से ऑक्सीजन मिल गया, एच टू बना दिया, तो ये एक कंपाउंड मिल, बन चुका है। तो जब कोई भी चीज़ या तो एलिमेंट के एलिमेंट की फॉर्म में मिले सिर्फ, या कंपाउंड कंपाउंड की फॉर्म में मिले, तो उसको बोलते हैं हम प्योर फॉर्म या प्योर सब्सटेंस। ओके, आगे चलते हैं हम, इम्प्योर कैसे मिलता है, कोई भी चीज़ इम्प्योर कैसे होती है। तो देखो इम्प्योर सब्सटेंस तब होती है जब वो एक मिक्स, mixture, मतलब कि किसी चीज़ से मिल चुका हो, जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके एच टू बनाते हैं, ये तो वाटर हो गया, लेकिन वाटर में अगर आपने क्या डाल दिया, नमक डाल दिया NaCl, तो ये क्या हो गया, एक mixture हो गया किसका, पानी का और नमक का। तो ये एक पानी का इम्प्योर, पानी क्या हो चुका है इस टाइम, इस टाइम पे इम्प्योर हो चुका है। तो इम्प्योर सब्सटेंस क्या होता है, जब उसके अंदर कोई भी एक उल्टी चीज़ आ जाए, ऐसी चीज़ आ जाए जो कि वो खुद कंपाउंड है वो ना हो। जैसे एच टू ओ क्या था, एक कंपाउंड था, एच टू ओ खुद एक कंपाउंड था, लेकिन इसके अंदर मैंने नमक को ऐड कर दिया, फिजिकली ऐड होते हैं यहाँ पे दो चीज़ें जब फिजिकली ऐड हो, मतलब उनके बीच में कोई बॉन्ड ना बने, बस पानी का गिलास लिया आपने, इस तरीके से पानी लिया, उसके अंदर आपने यहाँ पे नमक डाल दिया, जब नमक डाला तो ये जो वाटर था वो सॉल्टी वाटर में कन्वर्ट हो गया, तो ये जो पानी होगा वो एक इम्प्योर फॉर्म होगा, ये एक mixture हो गया, ठीक है। तो इम्प्योर सब्सटेंस मतलब मिक्सचर्स के बारे में हम यहाँ पे देखते हैं। तो mixture क्या होता है या इम्प्योर सब्सटेंस क्या होता है? A mixture is a one which contain two or more different kind of particles. देखो पार्टिकल्स मैंने आपको बताया था, या तो कंपाउंड या एलिमेंट। तो ऐसा एक चीज जिसके अंदर दो या दो से ज़्यादा तरीके के पार्टिकल्स प्रेजेंट हो। अगर मैं और सिंपल वर्ड्स में अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूं तो a mixture contains two or more pure substances mix together physically. This is the notable thing, इसको आपको नोट करना है। फिजिकली ये कंबाइंड रहते हैं, जैसे कि एच टू ओ और NaCl, ये अगर फिजिकली मिल जाते हैं एक दूसरे से तो ये क्या हो गया, एक mixture तैयार हो गया, या फिर बोल दो कि ये एक तरीके का इम्प्योर सब्सटेंस है। इम्प्योर वाटर बोल सकते हो या इम्प्योर नमक बोल सकते हो, ठीक है। जैसे सॉल्ट प्लस वाटर। और सबसे बढ़िया एग्जाम्पल इम्प्योर का या mixture का आपकी एयर, क्योंकि एयर के अंदर नाइट्रोजन भी प्रेजेंट होती है, ऑक्सीजन भी प्रेजेंट होती है और several type of gases present होती है, मतलब कि बहुत सारे तरीके की गैसेस आपके एनवायरनमेंट में, एयर में प्रेजेंट होती है। तो ये एक तरीके से क्या है, mixture, मिक्स तैयार हो गया, मिक्सअप होगी चीज़ें, तो mixture एक इम्प्योर सब्सटेंस होता है, ठीक है।
अब आगे चलते हैं हम, तो मिक्स आप देख पा रहे हो कोई भी चीज़ फिजिकली यहाँ पे अगर ऐड कर रहे हो तो this is known as the mixture. Okay, अब देखें मैटर को किस तरीके से हमने डिवाइड किया हुआ है। मैटर को हमने बेसिकली, अगर मैं पूरी बात को समराइज करूँ तो कुछ इस टी डायग्राम, ट्री डायग्राम से मैं समराइज करूँगा। तो मैटर जो होता है वो पहले आप उसको प्योर सब्सटेंस बोल सकते हो कि एक मैटर है वो प्योर सब्सटेंस हो सकता है, या तो मैटर प्योर फॉर्म में मिल सकता है। तो प्योर का मतलब अभी मैंने मैं बताया था कि only one substance present, okay, कोई भी इम्प्योरिटीज प्रेजेंट ना हो, ठीक है, तो उस या तो मैटर प्योर फॉर्म में मिल सकता है। प्योर फॉर्म में भी दो फॉर्म्स होती हैं, कौन सी? जैसे मैंने बताया एलिमेंट की फॉर्म में हो सकता है कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन सिर्फ हाइड्रोजन हो, सल्फर सल्फर सिर्फ सल्फर हो, है ना, या फिर वो मिल सकता है आपको कंपाउंड की फॉर्म में। कंपाउंड मतलब जैसे कि वो केमिकली ऑलरेडी बाउंडेड हो, जैसे कि एच टू ओ, है ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन केमिकली मिले हुए हैं तो ये कंपाउंड है। तो एच टू ओ और एच टू ओ सिर्फ H two O H two O मिले वो भी एक प्योर सब्सटेंस है, ठीक है। तो जो प्योर सब्सटेंस है वो या तो एलिमेंट या फिर कंपाउंड की फॉर्म में आपको मिल सकता है। अगर मैं बात करूँ इम्प्योर या mixture की फॉर्म में, तो more than one type of substance present हो, more than one type of substance अगर प्रेजेंट हो तो उसको mixture बोलते हैं, या फिर more than one type of particle present हो तो उसको हम mixture या इम्प्योर सब्सटेंस बोलते हैं। ये भी दो पार्ट्स में आप इसको डिवाइड कर सकते हो। एक तो होता है homogeneous mixture. अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यार ये homogeneous का मतलब क्या है। देखो homogeneous mixture का मतलब है कि पानी में अगर मैं नमक मिला दूं तो नमक पूरी तरीके से क्या हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है, तो उसको बोलते हैं homogeneous. मतलब ऐसा mixture जिसके अंदर चीज़ें मिल जाती हैं, कंप्लीटली घुल जाती हैं, तो उसको बोलते हैं homogeneous. दूसरे तरीके का जो mixture होता है वो होता है आपका heterogeneous. इसके अंदर कोई भी एक सॉल्यूट, मतलब कि जैसे मिट्टी लिया आपने और मिट्टी को पानी में डाला, सॉइल को वाटर में डाला और मिलाया, तो क्या ये पूरी तरीके से मिल पाएगा? बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगा। तो ऐसे mixture को हम क्या बोलते हैं? ऐसे mixture को हम heterogeneous mixture बोलते हैं। तो दोबारा से अगर मैं एक्सप्लेन करूँ तो देखो मैटर जो होता है आपके चारों तरफ वो या तो प्योर फॉर्म में मिल सकता है या इम्प्योर फॉर्म में मिल सकता है। प्योर फॉर्म में दो तरीके से मिल सकता है, एलिमेंट की फॉर्म में या कंपाउंड की फॉर्म में। और इम्प्योर फॉर्म में भी दो तरीके से मिल सकता है, मतलब बोल दो कि mixture की फॉर्म में भी दो तरी-, दो तरीके के mixture होते हैं, एक homogeneous mixture और एक heterogeneous mixture. होमो मतलब कोई भी चीज़ कंप्लीटली मिल जाए, सॉल्ट सॉल्यूशन, ओके। और आपका heterogeneous का मतलब सस्पेंशन और कोलाइड, इसको डिटेल में आगे देखेंगे। बस ऐसा याद रखो कि मिट्टी को अगर आपने डाल दिया पानी में तो उसको इम्प्योर तो है, वो mixture तो है, लेकिन किस तरीके का mixture है, heterogeneous mixture है। तो I hope आपको यहाँ ये पूरा का पूरा ट्री डायग्राम समझ आ गया होगा। अब आगे चलते हैं हम एलिमेंट्स के बारे में।
आपको पता है कि जो प्योर फॉर्म में मिलता है वो एलिमेंट्स की फॉर्म में भी मिलता है। तो एलिमेंट्स क्या होते हैं? तो मैंने बताया कि आपके पीरियोडिक टेबल के अंदर 118 तरीके के एलिमेंट्स है। आपने नहीं देखा तो आप केमिस्ट्री लैब में जब जाओगे तो वहाँ पे एक इस तरीके की एक टेबल होती है, वहाँ पे बहुत सारे हाइड्रोजन, हीलियम इस तरीके से लिखे होते हैं। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, इस तरीके से पूरी एक टेबल होती है। 118 तरीके के एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर देखोगे आप कि एक एलिमेंट जो है वो सब्सटेंस है which can not be split up into two or more simpler substance by usual the chemical method applying heat, light and electric energy. जैसे इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है सिंपल सा, जैसे हाइड्रोजन एक एलिमेंट है। अब हाइड्रोजन को आगे तोड़ना चाहूँ तो तोड़ ही नहीं सकता क्योंकि हाइड्रोजन अपने आप में एक एलिमेंट है। सिंपल फॉर्म में जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एच टू ओ बनाते हैं, ये कंपाउंड है। अगर मैं इसको तोड़ना चाहूँ तो इजीली हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में तोड़ सकता हूँ क्योंकि ये कंपाउंड है। लेकिन एलिमेंट को आप आगे फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते। एलिमेंट्स जो हैं वो तीन तरीके से मिलते हैं आपके एनवायरनमेंट में। एलिमेंट या तो मेटल हो सकता है या नॉन मेटल हो सकता है या फिर मेटलॉइड हो सकता है। अब ये क्या होते हैं, मेटल कैसा काम करता है, किस तरीके से दिखता है, इसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, नॉन मेटल कैसा दिखता है, मेटलॉइड क्या होता है, इसको देखते हैं। जो मेटल हो, जो एलिमेंट होता है उसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला मेटल, देखो मेटल की पूरी की पूरी कैरेक्टरिस्टिक्स को समझते हैं। मेटल जो होता है वो मैलेबल होता है। अब दिमाग में आ रहा होगा कि यार मैलेबिलिटी क्या होती है, मैलेबल का मतलब क्या है। देखो मेटल जो होता है उसको अगर आप हथौड़े से पीटोगे ना तो वो एक थिन शीट में कन्वर्ट हो सकता है। जैसे लोहे को अगर आप कूटोगे तो वो एक थिन शीट में कन्वर्ट हो सकता है। इसी कैरेक्टरिस्टिक को क्या बोलते हैं, मैलेबिलिटी, या बोल दो कि मेटल्स मैलेबल होते हैं। दूसरा मेटल का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है वो होता है कि ये डक्टाइल होते हैं। डक्टाइल का मतलब क्या होता है? डक्टाइल का मतलब अगर किसी मेटल को आप पकड़ के खींचोगे तो वो एक वायर में कन्वर्ट हो सकते हैं, थिन वायर में कन्वर्ट हो सकते हैं, लंबे तार में कन्वर्ट हो सकते हैं। और तीसरी कैरेक्टरिस्टिक क्या है भाई, मेटल जो है तो वो गुड कंडक्टर होते हैं, किसके, हीट के भी और इलेक्ट्रिसिटी के भी। क्यों होते हैं ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी के अच्छे कंडक्टर? क्योंकि जितने भी मेटल्स होते हैं उनमें इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो फ्री होते हैं, घूमते हैं, ओके, इसलिए ये इजीली इलेक्ट्रिसिटी को अपने अंदर फ्लो करवा सकते हैं, तो गुड कंडक्टर्स होते हैं। लस्ट्रस मतलब चमकीले होते हैं, हार्ड होते हैं ऑफकोर्स, जो आयरन है वो हार्ड है, आयरन को लेके आप समझ सकते हो चीज़ों को। कॉपर भी एक हार्ड आपका मेटल है। स्ट्रॉन्ग होते हैं, इनकी टेंसाइल स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होती है। स्ट्रॉन्ग का मतलब है कि इसको खींचोगे तो जल्दी से जल्दी से टूटेंगे नहीं, टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी, खींच तो जाएँगे लेकिन टूटेंगे नहीं। तो मेटल्स की ये ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। जो एलिमेंट्स है 118 तरीके के, उनमें कुछ आपके मेटल्स प्रेजेंट होते हैं, उनकी ये ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। उसके अलावा और क्या प्रेजेंट होता है, नॉन मेटल होता है। नॉन मेटल्स की ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। देखो नॉन मेटल जो होता है वो मैलेबल नहीं होता है, जस्ट इसका उल्टा होता है, मेटल का उल्टा जस्ट नॉन मेटल होता है। डक्टाइल भी नहीं होते हैं, गुड कंडक्टर भी नहीं होते हैं, चमकीले भी नहीं होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, हार्ड नहीं होते हैं, do not have the tensile strength, बिल्कुल टेंसाइल स्ट्रेंथ भी नहीं प्रेजेंट होती है। इसके अलावा अगर मैं तीसरे तरीके के आपके एलिमेंट की बात करूँ, वो होता है आपका मेटालॉइड। मेटालॉइड का मतलब क्या है? देखो एक होता है मेटल, एक होता है नॉन मेटल। इनके जो बीच का जो एक ऐसा एलिमेंट जो दोनों कभी तो मेटल की तरह बिहेव करे, कभी नॉन मेटल की तरह बिहेव करे, तो उसको बोलते हैं मेटलॉइड। अब आप बोलोगे कि इसके नाम वाम बताओ, तो ये सब चीज़ें आप टेंथ क्लास के एक चैप्टर होता है उसके अंदर डिटेल में देखते हो, जस्ट यहाँ तो इंट्रोडक्शन आप देख रहे हो, ठीक है। कुछ प्रॉपर्टीज मेटल जैसी होंगी, कुछ प्रॉपर्टीज नॉन मेटल जैसी होंगी, तो उसको हम मेटलॉइड बोलते हैं, ओके। अब हम बात करते हैं, ये तो हो गया एलिमेंट्स के बारे में। Now we will discuss about the mixtures. देखो mixture मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि जिसके अंदर हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन के अलावा भी कुछ और आ जाता है जो कि केमिकली ना मिलके, देखो ये केमिकली मिलने का मतलब हो गया एच टू ओ बनना, लेकिन केमिकली ना मिलके फिजिकली मिला रहे उसको mixture बोलते हैं। जैसे एच टू ओ है, इसके अंदर मैंने नमक डाल दिया, पानी के अंदर नमक डाल दिया, एन ए सी एल डाल दिया तो और घोल दिया इसको, तो एक mixture तैयार हो गया। तो अगर इसकी डेफिनेशन दूंगा तो क्या होगी इसकी definition? A mixture is a substance which consist of two or more elements, okay, और कंपाउंड, या तो कंपाउंड एक दो से ज़्यादा हो या एलिमेंट दो से ज़्यादा हो, और नॉट नॉट या ये चीज़ याद रखना, नॉट केमिकली कंबाइंड टुगेदर। तो कैसे कंबाइंड होने चाहिए? फिजिकली कंबाइंड हो, okay. This is the notable thing, not chemically combined together. Chemically हो गया, अगर मान लो एलिमेंट्स केमिकल, देखो ये हाइड्रोजन है और ये ऑक्सीजन है, अगर ये केमिकली इनका बॉन्ड बन गया तो भाई सीधा सा है कि एच टू ओ बन जाएंगे, जो कि एक कंपाउंड है, सीधी सी बात है। लेकिन अगर फिजिकली मिल रहे हैं तो कोई बॉन्ड नहीं बनेंगे, सिर्फ एक दूसरे से मिले रहेंगे physically, okay. Type of mixture already मैं बता चुका हूं, लेकिन एक बार मैंने यहाँ पे आपको याद दिलाने के लिए लिखा है। होमोजीनियस, अब आप पॉज करो और होमोजीनियस क्या होता है, होमोजीनियस के आगे बताओ कि क्या होता है कमेंट बॉक्स में, और heterogeneous क्या होता है उसके बारे में भी बताओ, शॉर्ट में बता दो। आप पॉज द वीडियो प्लीज़, आप नीचे लिखो और बताओ कि homogeneous mixture क्या होता है जो कंप्लीटली मिल जाए, और heterogeneous क्या होता है जो कंप्लीटली ना मिले। एग्जाम्पल, होमोजीनियस का नमक में पानी, सॉरी पानी में नमक, बात एक ही है। और heterogeneous का मतलब क्या होता है, पानी में मिट्टी, ठीक है, जो कि कंप्लीटली ना मिले। तो mixture दो तरीके के हो सकते हैं, या तो कंप्लीटली मिलने वाले, घुलने वाले, या कंप्लीटली नहीं घुलने वाले। तो उनको जो घुलने वाले होते हैं उनको होमोजीनियस बोलते हैं, जो नहीं घुलते हैं उनको heterogeneous बोलते हैं। Now we will discuss about the compounds. देखो कंपाउंड्स क्या होते हैं। कंपाउंड्स मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि दो एलिमेंट्स अगर केमिकली मिल जाएं, H और O अगर केमिकली मिल जाएगा तो एक बॉन्ड बना लेगा, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो, हो जाएगी यहाँ पे, और ये बना लेगा एच टू ओ। तो ये एक क्या है अपने आप में, दो एलिमेंट जब केमिकली कंबाइंड हो जाए, chemically combined, okay, in fixed proportion, in fixed proportion by mass is known as the compound. सीधी सी बात है, Na है और Cl है, अगर ये इनका इलेक्ट्रॉन शेयरिंग हो गई, Na ने एक इलेक्ट्रॉन Cl को दे दिया तो यहाँ पे बन जाएगा NaCl, मतलब नमक। तो ये क्या हो गया, ये एक कंपाउंड प्रेजेंट हो गया। तो I hope you got the point कि कंपाउंड क्या होते हैं। कंपाउंड एक केमिकली कंबाइंड एलिमेंट्स का ग्रुप होता है, ओके।
तो कंपाउंड के बारे में मैं और डिटेल में बताता हूँ आपको। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया, कुछ भी आप यहाँ पे ले सकते हो। एच हाइड्रोजन एक एलिमेंट था, ऑक्सीजन एक एलिमेंट था, दोनों केमिकली, याद रखना बार बार मैं इसी को चीज़ को बोल रहा हूँ, केमिकली मिलना। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा केमिकली कैसे मिलती है कोई चीज़। देखो दो तरीके से मिलती है, फिजिकली, फिजिकली मतलब जस्ट मिल जाना, केमिकली जहाँ इलेक्ट्रॉन्स का लेन देन हो जाए, इलेक्ट्रॉन्स क्या तो कोई ले ले या दे दे, उसको केमिकली बोलते हैं। तो जब केमिकली कोई भी एलिमेंट इलेक्ट्रॉन को दे देता है तो वो एक कंपाउंड बना लेता है, सिंपल सी बात है। ओके, अब हम बात करेंगे, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड वन परसेंट एग्जाम में आएगा, आप इसको तो पढ़ना ही पढ़ना, पूरे चैप्टर में जो आएगा इंपॉर्टेंट है वो ये आएगा। Difference between the mixture and compounds, कि mixture और कंपाउंड्स के बीच में कोई डिफरेंसेस बताओ, चार। तो सबसे पहले हम mixture की बात सुन लेते हैं, क्योंकि हमने अभी तक mixture के बारे में डिटेल में देखा है। तो mixture can be separate into its constituents by the physical process. मतलब क्या है इसका मतलब, अगर आपने नमक और पानी को मिलाया है तो वो फिजिकली मिले हुए हैं, उनको इजीली आप इवेपोरेशन करके अलग कर सकते हो, लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को आप फिजिकली अलग नहीं कर सकते हो। You have to apply their electricity, वहाँ पे आपको केमिकल प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। तो mixture क्या होता है, mixture एक तरीके से बोल सकते हो कि फिजिकली मिली हुई दो चीज़ें होती हैं, दो एलिमेंट्स, दो या कंपाउंड्स जो फिजिकली मिल चुके हैं, ठीक है। और दूसरे अगर मैं इसकी प्रॉपर्टी की बात करूँ तो एक mixture जो होता है वो उस mixture shows the properties of its constituents. मतलब कि अगर आपने नमक और पानी दोनों को मिला रखा है तो यहाँ पे नमक और पानी उस mixture के क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, तो वो नमक वाला पानी बन जाएगा, उसकी प्रॉपर्टीज को शो करेगा, ठीक है। एनर्जी जो है वो ना तो लगती है बनाने में, ना एनर्जी एब्जॉर्ब्ड होती है, बस मिल जाता है, कोई भी केमिकल प्रोसेस नहीं होता है यार, सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो। चौथी बात है, mixture does not have the fix formula. किसी भी mixture का कोई फिक्स फॉर्मूला, फिक्स क्वांटिटी नहीं होती, आप जितना चाहो मिला सकते हो, आप जितना चाहो उसके अंदर डाल सकते हो नमक, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कम यहाँ पे कंपाउंड्स की। तो कंपाउंड की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, चार। देखो एक कंपाउंड होता है उसको आप सेपरेट नहीं कर सकते हो किससे, फिजिकल प्रोसेस से। मैंने बोला physical process, okay, physical process से आप इसको सेपरेट नहीं कर सकते हो। ऐसे नहीं कि आपने एच टू ओ लिया, कंपाउंड का एक अच्छा एग्जांपल है एच टू ओ, आपने एच टू ओ लिया, उसको आपने केमिकली तो अलग कर सकते हो, लेकिन फिजिकली इसको सेपरेट नहीं कर सकते हो। लेकिन mixture को हम कर सकते हैं फिजिकली, फिल्ट्रेशन, इवेपोरेशन, आगे देखेंगे हम सेपरेट करने के मेथड्स। नेक्स्ट है आपका the properties of compounds are entirely different from the those its constituents. मतलब क्या है इसका, इसका मतलब है कि जिस चीज से वो मिलके बना हुआ है कंपाउंड, और जो चीज जो कंपाउंड बन के आया है, जैसे हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, इससे क्या बन के आया है, एस टू ओ। तो मैं आपसे पूछता हूँ कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो हैं उनकी प्रॉपर्टीज से बिल्कुल अलग होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल अलग होता है। तो प्रॉपर्टीज़ क्या हो जाती हैं कंपाउंड की, चेंज हो जाती है, लेकिन mixture में ऐसा नहीं होता है, प्रॉपर्टीज़ एज इट इज़ रहती है। Energy usually given out and the absorb the preparation of the compound. इसका मतलब क्या है कि जब आप कंपाउंड बनाते हो तो एक केमिकल एनर्जी या तो बाहर निकलेगी, मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी या एंडोथर्मिक रिएक्शन होगी, एनर्जी एब्जॉर्ब्ड होगी या एनर्जी प्रोड्यूस होगी। तो कंपाउंड एनर्जी को बन लेते हैं या फिर प्रोड्यूस कर देते हैं, तो ऐसा होता है। लेकिन mixture में ऐसा नहीं हो रहा था, mixture में जस्ट मिल रही थी चीज़ें। उसके ब-, अलावा कंपाउंड्स है द फिक्स्ड फॉर्मूला। देखो फिक्स्ड फॉर्मूले का मतलब है कि हाइड्रोजन दो रेशियो में होगा और ऑक्सीजन एक में होगा तो होगा ही होगा, ठीक है। यहाँ पे आप कितना भी मिला रहे थे अपनी मर्जी से, there is no fixed formula, okay. तो ये दोनों के बीच में डिफरेंसेस है। आप इस चीज़ को बार-बार इसको स्क्रीनशॉट ले लो, इस नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी पीडीएफ मिलेगी, उसको आप डाउनलोड करके बार-बार पढ़ो, इसको लिखो, क्योंकि ये क्वेश्चन आता ही आता है। और यहाँ तक अगर आप पहुँच चुके हो तो चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करो। और अब देखो आगे बढ़ते हैं। अब mixture जो है उसको मैंने यहाँ पे समझाने के लिए होमोजीनियस और heterogeneous को और डिटेल में समझाया है। देखो homogeneous mixture का मतलब क्या होता है, मैंने बताया कि आपने पानी में नमक डाला तो इसको बोलते हैं सॉल्यूशन, जो कंप्लीटली मिल जाए उसको बोलते हैं सॉल्यूशन, ओके। heterogeneous का मतलब क्या होता है, देखो heterogeneous का मतलब होता है दो तरीके से आप बांट सकते हो heterogeneous को, या तो सस्पेंशन या फिर colloids, ओके। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि, कि सस्पेंशन क्या होता है, colloids क्या होते हैं, ठीक है। colloids का मतलब और सस्पेंशन का मतलब समझाता हूँ। देखो अगर आपने एक बीकर लिया, उस बीकर में पानी भर दिया, ठीक है, तीन कंडीशन लेते हैं हम, ये भी बीकर है एक, ये भी बीकर है दो, ये भी बीकर है, इसमें पानी था, इसमें पानी था, इसमें भी पानी था, इसके अंदर आपने डाला क्या, नमक, इसके अंदर डाला आपने मिट्टी, इसके अंदर डाला दूध, मिल्क। अब यहाँ पे इसको मिलाया, इसको भी मिलाया, इसको भी मिलाया। अब मेरा क्वेश्चन आपसे है कि कंप्लीटली कौन सी चीज़ मिलेगी, ऑफ कोर्स नमक मिलेगा, तो उसको बोलते हैं सॉल्यूशन। जब पानी जो कि किसका काम कर रहा है यहाँ पे, सॉल्वेंट का, उसके अंदर जो आपने डाला उसको बोलते हैं सॉल्यूट। जब सॉल्वेंट में सॉल्यूट कंप्लीटली मिल जाए तो उसको बोलते हैं सॉल्यूशन, जो कि होता है होमोजीनियस टाइप। लेकिन कंप्लीटली ना मिले तो उसको बोलते हैं heterogeneous टाइप। तो heterogeneous में सस्पेंशन मतलब कि जब वाटर के अंदर सॉइल पार्टिकल सस्पेंडेड हो जाएँ, मिले ना, घुले ना, बैठ जाएँ, तो उसको बोलते हैं सस्पेंशन। कोलाइड क्या होता है, ये colloids मतलब क्या है ये देखो मैं समझाता हूँ। इसमें ना तो मिल रहा है ना अधूरा रह रहा है, मतलब बीच में रह जाए। देखो जो दूध है वो पानी में कंप्लीटली मिल भी जाता है और नहीं भी मिलता है, मतलब कि ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो नहीं मिलते हैं और ऐसे पार्टिकल्स की तरह भी बिहेव करता है कि आप सेपरेट नहीं देख सकते हो पानी को, लेकिन मिट्टी में देख सकते हो, मिट्टी अलग पानी अलग। तो ये होता है आपका mixture का डिटेल डिटेल में बताऊं तो यही होता है पूरा खेल, ठीक है। आगे चलते हैं, सॉल्यूशन के बारे में डिटेल में देख लेते हैं। देखो सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्यूशन एक तरीके से अभी मैंने बताया homogeneous mixture होता है। वापस मैं बार बार इसको इसलिए बता रहा हूँ, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है what is the homogeneous mixture. देखो homogeneous mixture का मतलब होता है कि जब आप वाटर के अंदर, ये एक बीकर है, एक एग्जांपल लेते हैं, ये आपका एक बीकर है, ठीक है, ये आपका एक बीकर है, इसमें पानी डाला है मैंने, ठीक है। जो चीज़ ज़्यादा होती है, जो चीज़ ज़्यादा होती है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं सॉल्वेंट। और इसमें डाला आपने नमक, उसको बोलते हैं सॉल्यूट। सॉल्यूट अगेन सुनना, जो चीज़ ज़्यादा होती है अमाउंट में और जो चीज़ कम होती है उसको बोलते हैं सॉल्यूट, जो ज़्यादा होती है उसको सॉल्वेंट। आपने नमक डाल दिया इसमें, नमक डालने के बाद में ये नमक इसके अंदर मिलना स्टार्ट हो गया, बिल्कुल डिजॉल्व हो गया, तो इसको बोलेंगे क्या, सॉल्यूशन बोल देंगे, ठीक है, सॉल्यूशन बोल देंगे। अब सॉल्यूशन तो बन गया, इसकी क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होती हैं। जो सॉल्यूशन होता है वो homogeneous mixture होता है, होमोजीनियस याद रखना है, मिल जाता है कंप्लीटली। इसके जो साइज ऑफ पार्टिकल बचते हैं वो कैसे होते हैं, वन नैनोमीटर। नैनोमीटर का मतलब होता है टेन की पावर माइनस नाइन मीटर, बहुत छोटा, ठीक है। The particle of solution can not be seen, of course नमक और पानी को मिलाओ तो क्या नमक दिखाई देता है? नहीं दिखाई देता, अगर आपका नमक प्योर है तो। A true solution does not scatter the light, इसका मतलब क्या है, देखो एक ट्रू सॉल्यूशन है मतलब कंप्लीटली आपका नमक मिल चुका है, उसके ऊपर अगर आप बैटरी लगाओगे ना ऐसे, मतलब आपने ग्लास लिया है एक कांच का, उसके अंदर पानी डाला, फिर नमक मिलाया, फिर आपने एक बैटरी ली, टॉर्च ली, है ना, टॉर्च, उस टॉर्च से आपने इस पर लाइट का स्कैटरिंग करवाई। तो स्कैटरिंग का मतलब होता है कि पार्टिकल्स पे लाइट का टकराना, अगर पार्टिकल्स ही नहीं होंगे तो टकराएगा कैसे, तो सीधी लाइट निकल जाती है। तो डज नॉट स्कैटर, स्कैटर नहीं होगा, पार्टिकल्स पे लाइट नहीं टकराएगी। और अगर आप एक फिल्टर पेपर लेते हो, अगर आप फिल्टर पेपर लेते हो और इसको आप फिल्टर पेपर पे डालते हो तो ये इजीली पास कर जाएगा पूरा का पूरा, ऊपर रिटेन में कुछ भी नहीं बचेगा। तो pass through the filter paper, ये चीज़ें आपको याद रखनी है सॉल्यूशन के बारे में। आगे चलते हैं सस्पेंशन के बारे में। सस्पेंशन वही पानी और मिट्टी, ठीक है। अब आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि किस तरीके का इसका बिहेवियर होगा। तो ये एक क्या होता है, heterogeneous mixture होता है, ठीक है। और पार्टिकल साइज जो होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है, किससे, आपके सॉल्यूशन से। कितनी होती है, वहाँ एक नैनोमीटर थी, यहाँ पे हंड्रेड नैनोमीटर है, हंड्रेड नैनोमीटर याद रखना है, नैनोमीटर मतलब टेन की पावर माइनस नाइन, ठीक है, थोड़ी ज़्यादा है, किससे, आपके सॉल्यूशन से। Particles of suspension can be seen easily, आप आराम से मिट्टी के, मिट्टी और पानी को मिलाओगे तो मिट्टी आराम से आपको दिखेगी। Does not pass, does not pass through the filter paper, मतलब आपने फिल्टर पेपर लिया और मिट्टी और पानी का एक घोल लिया, उसको डालोगे यहाँ पे तो ऑफकोर्स मिट्टी आपकी रुक जाएगी, ऊपर पास नहीं होगा, रुक जाएगा, ठीक है। और अनस्टेबल होती है, अनस्टेबल मतलब क्या होता है कि नीचे जम जाती है मिट्टी, ठीक है। जैसे पानी और मिट्टी है, आपने मिलाया तो मिट्टी नीचे एक उसके बॉटम पे जम जाएगी, तो अनस्टेबल इसलिए बोलते हैं। Scatter a beam of light, अच्छा इसका मतलब क्या है, आपने यहाँ पे वापस से टॉर्च लगाई, और मिट्टी और पानी के अंदर जैसे ही यहाँ से क्या जाएगी, लाइट जाएगी, तो जो पार्टिकल्स हैं उन पे टकराएगी लाइट और रिफ्लेक्ट होगी, टकराएगी और रिफ्लेक्ट होगी, इसको ही बोलते हैं स्कैटरिंग, ठीक है। तो यहाँ पे ऑफकोर्स मिट्टी के पार्टिकल्स बड़े-बड़े होंगे, दिखाई देंगे, तो यहाँ पे स्कैटरिंग होगी, स्कैटरिंग होगी, याद रखना स्कैटरिंग होगी सस्पेंशन में। नेक्स्ट है आपका mixture का तीसरा टाइप जिसको बोलते हैं colloids. ओके, colloids का मतलब क्या होता है? देखो कोलॉइड का मतलब मैं आपको समझाता हूँ। दूध, एक दूध का मिल्क का एग्जाम्पल ले लो, पानी में दूध मिलाओ और अब सोचो चीज़ों को, तो ये कैसा होगा। A colloid appears to be homogeneous but actually it is a heterogeneous. मैंने बोला था ना बीच का मतलब ना तो हेट्रो जैसा लगता ना कभी-कभी होमोजे-, homogeneous जैसा लगता, मतलब पानी में पूरा मिल तो रहा है ना जम रहा है नीचे, लेकिन इसके जो बिहेवियर हैं वो कैसे लग रहे हैं, वो लग रहे हैं पूरे के पूरे आपके heterogeneous जैसे, ठीक है। और जब मिल जाता है कंप्लीटली तो हम बोल सकते हैं this is a homogeneous type. Okay, the size of particle, colloids के जो पार्टिकल के साइज हैं वो एक ने-, एक नैनोमीटर से आपके 100 नैनोमीटर तक प्रेजेंट होते हैं। Particle size can not be seen, आप देख भी नहीं सकते इसके पार्टिकल्स। अब क्या आप दूध और पानी को मिलाने के बाद में दूध के पार्टिकल्स को देख पाते हो? पार्टिकल्स को देखो, दूध तो दिखेगा लेकिन दूध के पार्टिकल जैसे मिट्टी के पार्टिकल्स दिख रहे थे, नहीं देख सकते बिल्कुल, can not seen. Can pass through the easily, देखो ये पास भी हो जाता है किसमें से, आप अगर एक फिल्टर पेपर लेते हो, पता है ना फिल्टर पेपर तो पता होगा यार, फिल्टर पेपर का मतलब होता है आप एक बहुत इजी सा एग्जांपल होता है, एक ऐसा पेपर जिसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, बहुत छोटे माइन्यूट पोर्स होते हैं, जैसे ही आप दूध को डालोगे आराम से छन के निकल जाएगा नीचे, है ना, तो पास हो जाता है इजीली आपके फिल्टर पेपर से। अब मैं पूछूँ कि क्या ये इसके ऊपर टॉर्च, अगर मैं यहाँ पे ये लेता हूँ, let me erase something here, अगर मैं यहाँ पे, अगर मैंने यहाँ पे इस तरीके से ग्लास लिया और ग्लास में वाटर और मिल्क डाला हुआ है, दोनों को मिलाया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे अगर मैं क्या करता हूँ, एक टॉर्च लेता हूँ और टॉर्च से इसके ऊपर बीम ऑफ लाइट डालता हूँ, तो क्या ये जो लाइट आ रही है वो पार्टिकल्स पे टकरा के वापस आएगी या फिर जो टॉर्च की लाइट, लाइट है वो सीधी निकल जाएगी? सोचो, क्योंकि बहुत ज़्यादा डेंस होने की वजह से यहाँ पे स्कैटरिंग मतलब टकराएगी और वापस रिफ्लेक्ट करेगी। तो आप बोल सकते हो कि स्कैटरिंग होगी, मतलब जो पार्टिकल्स होते हैं वो लाइट की जो बीम आ रही होगी उससे टकराएँगी और वापस से उसको भेज देंगे। तो एग्जाम्पल अगर मैं देखूँ तो मिल्क बोल सकते हो, पानी के साथ मिल्क या पानी के साथ में इंक, ठीक है, तो ये colloids होते हैं। I hope आपको यहाँ तक बातें समझ आ गई होंगी। आगे चलते हैं, आगे है आपका क्लासिफिकेशन ऑफ colloids. देखो colloids के भी आपके क्लासिफिकेशंस होते हैं, कौन-कौन से होते हैं colloids के क्लासिफिकेशन होते हैं। आपका पहला टाइप ऑफ कोलॉइड होता है उसका नाम होता है सोल। सोल क्या होता है, what is the sol? देखो सोल एक कोलॉइड ही है। क्यों बोलते हैं सोल, क्यों बोलते हैं इसको? ठीक है, सोल इसलिए बोलते हैं क्योंकि जब tiny solid particles लिक्विड में मिल जाएं, मतलब लिक्विड प्लस सॉलिड पार्टिकल्स मिल जाएं और कंप्लीटली डिसॉल्व भी ना हो और कंप्लीटली दूर दूर भी ना रहे, तो उस कंडीशन के कॉलॉइड को क्या बोलते हैं? सोल बोलते हैं। याद रखना क्या बोलते हैं? सोल बोलते हैं। याद रखना है सोल बोलते हैं। एग्जाम्पल याद रखना है क्योंकि इससे याद रहेगा आपको। इंक, तो इंक क्या है? कॉलॉइड है। किस तरीके का कॉलॉइड है? सोल है, सोल, एस ओ एल। अगला होता है सॉलिड सोल। सॉलिड सोल का मतलब क्या है? Solid particles disperse in solid medium. अच्छा, मतलब क्या हुआ इसका कि सॉलिड पार्टिकल्स पहले तो लिक्विड में डिस्पर्स हो रहे थे, लेकिन अगर सॉलिड पार्टिकल्स सॉलिड में ही डिस्पर्स होने लग जाए, एग्जाम्पल रूबी। अब ये रूबी क्या है? रूबी एक स्टोन होता है, पत्थर देखा होगा आपने, नगीना जिसको बोलते हैं, रूबी है ना। रूबी प्ले बटन अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो वहां पे जाके रूबी प्ले बटन दबाओ, आपको समझ आ जाएगा कि रूबी एक डायमंड जैसा स्टोन होता है, ठीक है। तो उसके अंदर क्या होता है कि उसके अंदर सॉलिड मीडियम होता है और सॉलिड पार्टिकल्स इस तरीके से फंसे हुए होते हैं, तो ये भी एक कॉलॉइड होता है। और कॉलॉइड होने की वजह से किस तरीके का कॉलॉइड होता है? सॉलिड सॉल होता है। कॉलॉइड का कौन सा टाइप? सॉलिड सॉल। अगले तरीके का कॉलॉइड देखेंगे तो क्या होता है? एरोसॉल। ये क्या होता है? एरोसॉल। देखो एयर से आपको याद रखना है, air, air for aero, okay. Solid और लिक्विड डिस्पर्स इन गैस, मतलब कि सॉलिड पार्टिकल्स और लिक्विड पार्टिकल्स दोनों या दोनों में से कोई एक अगर गैस के अंदर मिल जाते हैं, ऐसा कहाँ देखने को मिलता है? फोग में। तो ये कॉलॉइड आपका mixture है, तो किस तरीके का है? एरोसॉल है। नेक्स्ट है आपका इमल्शन। इमल्शन का मतलब है कि minute drops of one liquid is disperse in another liquid, example milk. अब आप बोलोगे ये क्या है, नहीं समझ आया। तो मिल्क जो होता है वो सिर्फ एक चीज़ से नहीं, बहुत सारी चीज़ों से मिलके बना होता है, लेकिन मिल्क के अंदर लिक्विड पार्टिकल्स ही लिक्विड पार्टिकल्स के अंदर मिली हुई होती है। जैसे प्रोटीन हो गया, फैट हो गया, प्रोटीन एक लिक्विड फॉर्म में मिला होता है, वाटर और आपका फैट लिक्विड फॉर्म में होता है, तो उस तरीके के कॉलॉइड को क्या बोलते हैं? इमल्शन। तो सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि आपका इमल्शन का कोई भी एक एग्जाम्पल बताओ, या बोल देगा कि मिल्क जो है वो किस तरीके का कॉलॉइड है, तो आपका इमल्शन टाइप का कॉलॉइड है। याद रखना है, इनके टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं फोम। फोम देखा होगा आपने, है ना, सोप बबल एक तरीके से फोम होता है, मतलब साबुन का जो बबल है, इसके अंदर क्या होता है, जो गैस होती है वो लिक्विड के अंदर फंसी होती है। आपको पता है जो वाटर बबल है ये एक लिक्विड है, इसके यहाँ पे गैस होती है, तो इस तरीके से बहुत लार्ज क्वांटिटी में होती है, तो ये होता है आपका फोम। याद रखना है फोम क्या होता है, ये एक कॉलॉइड है। सॉलिड फोम क्या होता है, अगर कोई भी गैस अगर सॉलिड मीडियम में फंस जाए, ये कहाँ देखने को मिलता है? स्पॉन्ज में देखने को मिलता है। स्पॉन्ज आपने नहीं देखा तो मैट्रेसेस जितने भी होते हैं उनको अगर खोला होगा, कभी देखा होगा तो उसको देखा होगा आपने कि ब्रेड जैसा है ना, ब्रेड जो खाते हैं उस ब्रेड के अंदर भी कुछ ऐसा ही आपको देखने को मिलता है कि सॉलिड में छोटे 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 एयर पार्टिकल्स की जगह होती है, तो वो क्या होता है? सॉलिड फॉर्म होता है। कॉलॉइड ही होता है, कौन सा? आपका सॉलिड फॉर्म टाइप का कॉलॉइड। नेक्स्ट होता है आपका जेल। तो जेल तो सभी जानते हैं, इसके अंदर क्या होता है, जेल जो होता है वो Gel is a semi semi solid colloid in which there is a continuous network of the solid particle dispersed in liquid. मतलब आप बोल सकते हो कि सेमी सॉलिड को अगर लिक्विड के अंदर मिला दिया जाए तो एक कोलॉइड बनता है जिसका नाम होता है जेल। एग्जाम्पल हेयर जेल है ना, जो सेट वेट जेल आता है मार्केट में, आपने कभी ना कभी तो यूज़ किया होगा या देखा तो होगा, तो वो भी एक कोलॉइड आपका mixture है। किस तरीके का है? जेल टाइप टाइप का है। इसके अंदर क्या होता है? सेमी सॉलिड किसके अंदर फंसा होता है? सेमी सॉलिड मिक्स होता है लिक्विड के साथ में। तो ये टाइप ऑफ colloids हैं आपके, sol, solid sol, aerosol, emulsion form, solid form, gel. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं आपके कंसंट्रेशन ऑफ द solution. देखो सॉल्यूशन मैंने आपको बताया कि क्या होता है, देखो अच्छे से समझो, इसको मैं लिख के ही समझाऊंगा पूरा, इसके लिए मैंने कोई भी चीज़ टाइप नहीं की है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर न्यूमेरिकल आ जाता है। सॉल्यूशन क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल बहुत ईजी तरीके से समझाते हैं। ये आपने एक कंटेनर लिया, एक गिलास लिया, इसके अंदर क्या था? एक वाटर था, मतलब एक कुछ ना कुछ अमाउंट में वाटर पड़ा हुआ था। ओके, ये वाटर, ठीक है। अब वाटर है तो इसके अंदर क्या क्या डाल सकते हो आप? कुछ भी डाल सकते हो आप, यहाँ पे नमक डाल सकते हो, यहाँ पे कोई भी चीज़ मिलने वाली डाल सकते हो जो कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाए, because this is not a suspension, not a colloid, this is a solution. तो आपने मान लो यहाँ पे ये वाटर है एच टू ओ, ठीक है, और आपने एन ए सी एल मतलब नमक लिया, नमक को इसके अंदर डाला, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक तो है नमक और एक है आपका पानी, वाटर है। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि कौन सी चीज़ ऑफकोर्स ज़्यादा होगी? तो ऑफकोर्स पानी ज़्यादा होगा, वाटर ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे दो चीज़ें होती है, एक होता है आपका सॉल्यूट, एक होता है आपका सॉल्वेंट। सॉल्वेंट तो अब देखो यहाँ पे जो सॉल्यूट होता है वो कम अमाउंट में होता है और जो चीज़ ज़्यादा अमाउंट में हो उसको सॉल्वेंट बोलते हैं। तो जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट है, अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये और है कि ये बताओ कि इसके अंदर जो कंसंट्रेशन होगी वो किसकी होगी? एच टू ओ के अंदर नमक डाल रहे हो तो ऑफकोर्स नमक की होगी, ज़्यादा डालोगे तो ज़्यादा कंसंट्रेटेड, कम डालोगे तो कम कंसंट्रेशन होगी। तो कैसे निकालते हैं कितना परसेंट है कितना परसेंट नहीं है, उसके लिए एक बहुत इजी सा फॉर्मूला है, बहुत ही ज़्यादा इजी। देखो concentration of solution is equal to, ठीक है, मास ऑफ, याद रखना मास ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूट मतलब नमक, ठीक है, जो चीज़ कम हो, solute divided by mass of total solution, है ना, मास ऑफ सॉल्यूशन, पूरे सॉल्यूशन। ये तो हो गया रेशियो। अगर इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो कुछ नहीं करना, जस्ट मल्टीप्लाई विद हंड्रेड, ठीक है। तो मास ऑफ सॉल्यूट कंसंट्रेशन निकालने के लिए सॉल्यूट का और सॉल्यूशन का रेशियो निकाल दो, तो जितना ज़्यादा सॉल्यूट होगा उतना कंसंट्रेटेड होगा, जितना कम सॉल्यूट होगा उतना लेस कंसंट्रेशन होगा। तो बात समझ में आएगी कि कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, mass of solute divided mass of solution into में वन हंड्रेड। तो ये परसेंटेज की फॉर्म में आपको concentration of the any solution आपको मिल जाता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन है, पॉज द वीडियो और जो ऊपर मैंने अभी फॉर्मूला बताया उससे इसको सॉल्व करने की कोशिश करो। पॉज द वीडियो प्लीज।
आई होप आपने सॉल्व करके नीचे आंसर लिख दिया होगा कमेंट में, नहीं लिखा तो प्लीज़ पॉज द वीडियो, नीचे कमेंट में आप आंसर लिखो अपना, जो मैंने पीछे फॉर्मूला लिखा है उससे ही होगा ये। चलो मैं सॉल्व करके बता देता हूँ, अगर आपने लिख दिया तो मैच कर लेना। बोला है a solution contain the 30 gram of sugar, मतलब कि सीधी बात है, किसकी बात हो रही है, सॉल्यूट की बात हो रही है। सॉल्यूट कितना दे रखा है, 30 ग्राम, और बोला है dissolve in 370 gram of water, मतलब कि क्या बोला इन्होंने कि वाटर को कितना है यहाँ पे, वाटर। वाटर का मतलब मैंने आपको बताया था जो ज़्यादा होता है उसको सॉल्वेंट बोलते हैं। तो वाटर को मैं क्या किस नाम से और बोल सकता हूँ, सॉल्वेंट, सॉल्वेंट। तो कितना है, 370 ग्राम, ठीक है। अगर मैंने इतना शुगर, इतना सॉल्यूट, ती-, 30 ग्राम सॉल्यूट 370 ग्राम में डाला है, तो क्वेश्चन है कि इसकी, इस सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन क्या होगी। तो मैंने आपको कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन का फॉर्मूला भी बताया था कि concentration of solution is nothing but solute कितना है, सॉल्यूट का मास 30 डिवाइडेड बाय सॉल्यूशन का मास। अब सॉल्यूशन का, सॉल्यूशन किन दोनों से बनेगा, इन दोनों से मिलके बनेगा ना, 30 प्लस में 370, तो कितना बना बताओ, 370 मतलब 70 और इसको ऐड किया तो 400, 400, ठीक है। तो 30 ग्राम डिवाइडेड बाय सॉल्यूशन का मास 400 ग्राम इनटू में 100 कर दो, सीधी सी बात। इसको आप जैसे कैंसिल करोगे, 4 से इसको डिवाइड कर दो तो परसेंटेज में आपका आंसर आएगा। कैंसिल आउट दिस 7, ठीक है, 28, 2 रिमेनिंग पॉइंट जीरो फाइव, 7.5% क्या है इसका कंसंट्रेशन है। तो I hope you got the point कि 7.5% is a concentration of the solution, मतलब 7.5% क्या है आपका सॉल्यूट प्रेजेंट है। पानी और चीनी के घोल में 7.5% आपका सॉल्यूट मतलब चीनी परसेंट, चीनी का परसेंट है ये, ठीक है, पूरे सॉल्यूशन में। तो कंसंट्रेशन बढ़ती कैसे है, जब आप किसको बढ़ा देते हो, सॉल्यूट को। जैसे जैसे आपने इंक्रीज किया, when you will increase the solute, when you will increase the solute, तो अपने आप कंसंट्रेशन बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है। ओके, तो मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया होगा सॉल्यूशन क्यों लिखा मैंने, 400 क्यों लिखा मैंने, क्योंकि सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों को मिलाने पे, मतलब दोनों को जब मिला दोगे 400 ग्राम आपका सॉल्यूशन मिल के आएगा, बन के आएगा। तो ये हो गया आपका सॉल्यूशन का मास। तो मैंने बोला था कंसंट्रेशन निकालने का formula solute divided by solution into में 100, तो जो आंसर आएगा वो परसेंटेज में आएगा और परसेंटेज का आंसर यहाँ पे आ चुका है, तो ये आपका कंसंट्रेशन का परसेंटेज होगा। I hope you got the point. Let's move further. देखो जो सॉल्यूशन होता है वो दो तरीके का प्रेजेंट होता है, एक होता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन, एक होता है अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब दिमाग में आ रहा होगा सैचुरेटेड का मतलब क्या है और अनसैचुरेटेड का मतलब क्या है। देखो सैचुरेटेड का मतलब बहुत ही इजी है, मैं आपको बताता हूँ। सैचुरेटेड का मतलब है, एक बिल्कुल बिल्कुल डेली लाइफ का एग्जांपल लेके समझाता हूँ।
ये आपने कंटेनर लिया, ठीक है, कंटेनर लिया और कंटेनर में लिया इतना, मान लो पानी भर दिया आपने, आप नमक का बड़ा सा बैग लेके आए और आपने नमक डाला, डालते गए, डालते गए, डालते गए, डालते गए, डालते गए, डालते गए, तो आपने डाल दिया नमक, ठीक है, और नॉर्मल रूम टेम्परेचर, कमरे में बैठे हो आप, आराम से इसमें नमक ऐड करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, ठीक है, तो उसमें ऐड, नमक ऐड होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है। तो एक कंडीशन ऐसी आएगी जब नमक ऐड होना बंद हो जाएगा, ठीक है। आप घर पे ट्राई कर सकते हो ये एक्सपेरिमेंट। एक कंडीशन ऐसी आएगी कि फिर एकदम से नमक आगे ऐड करोगे तो क्रिस्टल की फॉर्म में घूमने लग जाएँगे, नहीं होंगे ऐड। तो वह जिस अमाउंट में, जितने अमाउंट में ऐसी सिचुएशन आ जाए कि आगे ऐड ना हो, आगे डिसॉल्व ना हो आपका जो सॉल्ट है, तो उसको बोलते हैं कि जो सॉल्यूशन है वो कंप्लीटली सैचुरेटेड हो चुका है, मतलब भर चुका है। तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब अगर डेफिनेशन बुकिश लैंग्वेज में देखूँ, a solution in which no more solute, solute मतलब नमक, can be dissolved at that temperature is called the saturated. अगर आगे कोई भी सॉल्यूट नहीं मिल रहा है तो वो सॉल्यूशन सैचुरेट हो चुका है, भर चुका है, फुल हो चुका है। अच्छा, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब क्या है? देखो, अनसैचुरेटेड का मतलब है जस्ट इसका उल्टा, कि आपने यहाँ पे एक बीकर लिया या फिर कोई भी कंटेनर लिया, इसमें पानी लिया, आपने नमक ऐड किया, हो रहा है नमक ऐड, और कर रहे हो तो वो भी हो रहा है, तो इसका मतलब है कि ये अनसैचुरेटेड है, मतलब अभी और इसमें नमक, मतलब सॉल्यूट, नमक इज अ सॉल्यूट, और ऐड हो सकता है, तो इसको बोलेंगे अनसैचुरेटेड, ठीक है। और इसको बोलेंगे क्या, कंप्लीटली सैचुरेटेड, ऐसी कंडीशन जहाँ आगे आपका सॉल्यूट क्या ना हो, ऐड ना हो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया होगा what is the meaning of saturated, what is the meaning of unsaturated, okay. तो इस तरीके से सॉल्यूशन को दो चीज में आप डिवाइड कर सकते हो। एक टर्म आती है जिसका नाम है आपको याद रखना है, सीधी डेफिनेशन आ जाती है, व्हाट इज द सॉल्युबिलिटी। देखो बहुत ईजी है, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। The maximum amount of solute, solute मैंने आपको समझाया क्या होता है सॉल्यूट, जो कम अमाउंट में डाला जाता है, ठीक है। जैसे नमक और पानी में से कौन, दोनों को मिलाऊँगा तो कौन सॉल्यूट होगा, ऑफकोर्स नमक हो, नमक होगा। तो जो सॉल्यूट है, सॉल्युबिलिटी क्या होती है, the maximum amount of solute which can be dissolved in 100 gram, 100 gram याद रखना, 100 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट, मतलब 100 ग्राम ऑफ पानी में, 100 ग्राम ऑफ वाटर के अंदर जितना नमक ड-, डाला जा सकता है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा नमक डाला जा सकता है, कब तक, जब तक उसकी सैचुरेटेड लेवल ना आ जाए, जितना डाला जा सकता है, मतलब 30 ग्राम डाला जा सकता है, 30 ग्राम के बाद में मिलना बंद हो जाता है। तो 30 ग्राम क्या हुआ, उसकी सॉल्युबिलिटी हुई। किसकी होती है सॉल्युबिलिटी, पानी की, मतलब सॉल्वेंट की, ठीक है। तो बात समझ में आ गई कि सॉल्युबिलिटी क्या होती है, मतलब नमक को घोलने की ताकत, क्षमता is a solubility. I hope you got the point, what is the meaning of the solubility. Next, अब हम देखेंगे चेंजेस। पहला होता है फिजिकल चेंज। फिजिकल चेंज क्या होता है, ये बचपन में भी पढ़ा होगा आपने, लेकिन एक बार फटाफट फटाफट जल्दी से देख लेते हैं। फिजिकल चेंज जब किसी भी चीज़ में होता है तो वहाँ पे नई सब्सटेंस फिजिकल चेंज में नहीं बनता है, न्यू सब्सटेंस नहीं बनता है, new substance formed है, okay, no new substance, कोई भी न्यू सब्सटेंस नहीं बनता, जैसा है वैसा ही रहता है। और ये जो फिजिकल चेंज होता है वो टेम्परेरी चेंज होता है, मतलब कि आप इसको दोबारा से चेंज कर सकते हो। मतलब नमक और पानी को मिलाया और तो आप गर्म करके पानी को उड़ा दो, नमक बच जाएगा, तो ये फिजिकल चेंज था। इजीली रिवर्सेबल, यही बात आ गई, रिवर्स मतलब दोबारा से वैसा ही बना सकते हो जैसा पहले थे दोनों। Very little heat and light energy usually absorbed और give in the physical change, मतलब कि जब आप फिजिकल चेंज कर रहे होते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा थोड़ी सी ना के बराबर आपको एनर्जी लगानी पड़ती है, हीट एनर्जी या light energy, okay. The mass of substance does not alter in the physical change, मतलब क्या है इसका, देखो the mass of substance does not alter, मतलब कि आपने कोई सब्सटेंस लिया, उसकी उसको फिजिकली चेंज किया, मतलब आपने लिया 100 ग्राम पानी, 30 ग्राम नमक, दोनों को मिलाया, तो यहाँ पे मास जो है वो चेंज नहीं होगा, ऑफकोर्स नहीं होगा। अब केमिकल चेंज क्या होता है भाई, केमिकल चेंज इसका उल्टा होता है, नया सब्सटेंस ऑफकोर्स बनता है, जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलाया तो पानी बन के आ गया, परमानेंट चेंज है, बड़ी मुश्किल से आप इसको रिवर्स कर सकते हो, है ना। इरिवर्सिबल मतलब आप इसको चेंज करोगे तो भी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। A lot heat और energy produce consume in this reaction, क्योंकि रिएक्शन होगी तो यहाँ पे हीट या तो कंज्यूम होगी या फिर प्रोड्यूस होगी। Okay, does alter in the chemical change, okay, मतलब जो मास होता है वो अल्टर होता है, मतलब यहाँ पे भी मास वैसे चेंज होता नहीं है, बेसिकली ये मतलब है इसका। आगे चलते हैं, अब हम मिक्सचर्स तो हमारे पास में आ गए। अब मिक्सचर्स अगर आपके हाथ में दे दिए जाएं, मैं बोलूँ कि mixture है, ये मिक्स, ये मिक्स है इसके साथ में, ये मिक्स है इसके साथ में, अलग करो, क्या करो, सेपरेट करो। तो हम पढ़ेंगे अब सेपरेशन ऑफ द मिक्सचर्स। तो mixture किस तरीके के आपको मिल सकते हैं, दो सॉलिड के mixture मिल सकते हैं, हो सकता है सॉलिड और लिक्विड के mixture मिल जाएं, हो सकता है दो लिक्विड्स के mixture मिल जाएं, ठीक है। तो सबसे पहले हम सॉलिड के mixture को अलग करने की बात करेंगे। तो separation of mixture of two solids, दो सॉलिड के mixture हैं उनको अलग कैसे करेंगे। देखो अगर मैंने आपको यहाँ पे दे दिया शुगर दे दी, सैंड दे दी, मान लो शुगर दे दी, मतलब चीनी दे दी और सैंड दे दिया, उसमें पानी में डाल दिया, और मैं बोलता हूँ चलो इसको सेपरेट करो, सॉरी आपको मैंने पानी नहीं दिया, पानी आपको खुद को ले लेना है अलग करने के लिए, तो मैंने आपको चीनी में मिट्टी मिला के दे दी, मतलब सॉलिड में सॉलिड दे दिया, क्योंकि हम सॉलिड टू सॉलिड को सेपरेट कर रहे हैं ना, तो चीनी में मिट्टी मिला के दे दी। मैं बोलता हूँ कि चीनी को और मिट्टी को अलग करो, तो आप क्या करोगे, पहला मेथड है Separation by the suitable solvent. Suitable का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा सॉल्वेंट लो जिससे आप चीज़ों को अलग कर पाओ। तो आपने क्या लिया, आपने एक पानी लिया, पानी को डाला और पानी मिल जाता है, पानी में मिल जाता है शुगर, मतलब चीनी मिल जाएगी, और उसको अलग कर लिया और मिट्टी को अलग कर लिया, बस हो गया। तो दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है सब्लिमेशन। लेकिन ये कब काम आता है, जब जो सब्सटेंस मिला है वो सबलाइम होना चाहिए। सबलाइम का मतलब जो सब्लिमेशन करे। अब आपको नहीं पता कि सब्लिमेशन क्या होता है तो मैं समझाता हूँ। जब कोई भी चीज़ सीधी सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो जाए, जैसे कपूर की जो गोली आती है ना, पता होगा नेप्थलीन बॉल्स जो कपड़ों में डालते हैं, पूजा पाठ में भी उसको जलाते हैं, तो वो क्या होती है, अगर आप उसको सॉलिड फॉर्म में रख दोगे तो कुछ दिन में वो गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट होके उड़ जाएगी। अगर आपके पास में कपूर और मिट्टी मैंने दे दी, कपूर में मिट्टी मिला के, कैम्फर में मिट्टी मिला के दे दी, दोनों के पाउडर को दे दिया, तो आप, मैं बोलता हूँ दोनों को अलग करो तो कैसे करोगे, तो उसके लिए यूज़ करेंगे सब्लिमेशन प्रोसेस। क्या करोगे आप, एक बीकर लोगे, एक बीकर लोगे, लेने के बाद में यहाँ पे उसको रखोगे, नीचे से क्या करोगे, बर्नर लगाओगे और बर्न करने के बाद में यहाँ पे इसको गर्म करोगे। ये जब गर्म होगा तो यहाँ से ऊपर उड़न, उड़ने लग जाएगा आपका कैम्फर, मतलब कपूर ऊपर उड़ने लग जाएगा, यहाँ पे सॉइल आपकी बच जाएगी। तो इस तरीके से सेपरेशन हो जाएगा, सिंपल। सो आई होप आपको सेपरेशन ऑफ सबलाइम का मतलब समझ आ गया होगा। ओके, नेक्स्ट है आपका सेपरेशन बाय मैग्नेट। ये कब यूज होता है, अगर मैंने आपको यहाँ पे आयरन, ठीक है, आयरन प्लस में सॉइल आपको दे दी, तो मैग्नेट से अट्रैक्ट होगा आयरन, तो आप आयरन को घुमाओगे, मैग्नेट को घुमाओगे तो आयरन उसके साथ में चिपक के निकल के बाहर आ जाएगा और सॉइल बचेगी। तो ये किस चीज़ को अलग कर रहे हैं, दो सॉलिड्स को अलग करने के तरीके बता रहा हूँ मैं आपको। नेक्स्ट होता है separation of the mixture of solid and the liquid. अगर सॉलिड में लिक्विड मिलाओगे, मिला हुआ आपको दे दिया तो कैसे कैसे अलग करोगे, तो ये जो मेथड्स हैं वो यहाँ पे काम आते हैं। फिल्ट्रेशन से अलग करते हो, सेंट्रीफ्यूगेशन से करते हो, इवेपोरेशन से करते हो, क्रिस्टलाइजेशन से करते हो, क्रोमेटोग्राफी से करते हो, डिस्टिलेशन से करते हो। एक एक को डिटेल में देखेंगे, फिल्ट्रेशन क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगेशन क्या होता है, इवेपोरेशन क्या होता है, क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, क्रोमेटोग्राफी क्या होता है, डिस्टिलेशन क्या होता है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। देखो यहाँ पे अलग किसको कर रहे हैं ये ध्यान रखना, सॉलिड मिला होगा किसके साथ में, लिक्विड के साथ में, पानी में सॉलिड मिला होगा, कंप्लीटली डिजोल्व होगा। <clears throat> फिल्ट्रेशन, देखो फिल्ट्रेशन का मतलब क्या है, the process of removing the insoluble, मतलब ऐसी चीज जो सॉल्यूबल ना हो, जरूरी नहीं सॉल्यूबल हो, सॉल्यूबल ना भी हो तभी भी आप अलग कर सकते हो। जैसे मिट्टी और पानी दोनों को अलग करने के लिए बोलूंगा तो आप सीधा सा क्या कर दोगे, फिल्टर कर दोगे, है ना। ये जैसे डालोगे, इसमें मिट्टी मिली हुई थी, आप जस्ट इसको अलग कर दोगे। आपने टी जो देखी है चाय, उसमें भी तो यही करते हैं, चाय निकल जाती है और ऊपर रह जाती है चाय का जो सॉलिड पार्ट होता है, ठीक है। तो फिल्ट्रेशन। दूसरा तरीका होता है सेंट्रीफ्यूगेशन। ये बच्चों को कंफ्यूज करता है, सेंट्रीफ्यूगेशन कब काम आता है, कैसे होता है, क्या, क्या होता है। देखो सेंट्रीफ्यूगेशन का मतलब होता है कि आपने कहीं ना कहीं कभी ना कभी देखा होगा, एक दही में से, दही जो बन, बनाते हैं ना हम, कर्ड में से मक्खन निकालने का जो प्रोसेस आपने देखा होगा घरों में ऐसे ऐसे उसको क्या किया जाता है, एक पॉइंट पे रख के उसको मथा जाता है, मिलाया जाता है, तो वहाँ से क्या निकल के आता, आ जाता है आपका मक्खन निकल के आ जाता है। तो वो भी सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड है। तो जब सॉलिड फॉर्म है, एक मक्खन क्या है सॉलिड जो कि आपके दही के अंदर प्रेजेंट है, उस टाइम पे अगर आप घुमाया जाए उसको एक किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे बहुत तेज घुमाया जाए तो वहाँ पे उसके सॉलिड सेपरेट हो जाते हैं। ब्लड जो होता है ना उसमें से प्लाज्मा जो अलग किया जाता है वो ऐसे किया जाता है, देखो ध्यान से, ये जो है वो ब्लड के अंदर से प्लाज्मा अलग करने का तरीका है, ये वो सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन है। इसमें ब्लड सैंपल को रखा जाता है और बहुत तेज घुमाते हैं तो प्लाज्मा अलग हो, हो जाता है, बाकी के पार्ट्स अलग हो जाते हैं, वाटर अलग हो जाता है, ठीक है। तो समझ आ गया फिल्ट्रेशन का मतलब और यहाँ पे आपका सेंट्रीफ्यूगेशन का मतलब, ये दोनों प्रोसेस है, याद रखना है। नेक्स्ट तरीका होता है आपका इवेपोरेशन। इवेपोरेशन कब काम आता है? जब कंप्लीटली डिजोल्व हो, नमक और पानी, पानी उड़ाना है, जस्ट गर्म करो पानी उड़ जाएगा, नमक बच जाएगा, simple. Okay, dissolve in water completely, कोई भी सब्सटेंस जब डिजोल्व हो जाता है, ये तो सबको पता होता है इवेपोरेशन। ये ध्यान से सुनो, क्रिस्टलाइजेशन। देखो अगर मैं आपसे बोलूं कि अगर मैं आपको यहाँ पे कॉपर सल्फेट देता हूँ एक, और इम्प्योर फॉर्म में है, बहुत ही ज़्यादा उसके अंदर गंदगी पड़ी हुई है, और बोलता हूँ कि प्योर कॉपर सल्फेट निकाल के दो मेरे को, तो पता है क्या करते हैं इसमें, बहुत ज़्यादा गर्म करते हैं, किसको, कॉपर सल्फेट के जो इम्प्योर सब्सटेंस है उसको बहुत गर्म करते हैं, और बहुत ज़्यादा गर्म करने के बाद उसको अचानक से ठंडा किया जाता है। तो जब अचानक से ठंडा करते हैं तो ऐसे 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 देख पा रहे हो इस इमेज में, जीआईएफ में, तो यहाँ पे क्या बन जाता है, क्रिस्टल्स बन जाते हैं। उन क्रिस्टल्स को निकाल लिया जाता है, वही होते हैं आपके क्रिस्टल, और वही उसी मेथड को बोलते हैं crystallization method. Okay, I hope आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद में एक तरीका होता है जिसका नाम होता है chromatography. What is the meaning of the chromatography? देखो क्रोमेटोग्राफी कहाँ यूज की जाती है, मान लो आपके पास में एक मार्कर होगा जिसके अंदर ब्लैक कलर होगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो ब्लैक कलर सिर्फ ब्लैक कलर से मिलके बना हो, डिफरेंट डिफरेंट कलर से भी मिलके बना हो सकता है। तो this technique is use to separate the two or more dissolve solids which are present in solution very small quantities. मतलब कि एक इंक है उसके अंदर अलग-अलग कलर प्रेजेंट होते हैं, उन अलग-अलग कलर्स को निकालने के लिए इस टेक्निक का यूज़ किया जाता है। इसके अंदर क्या किया जाता है, इसके अंदर मान लो आपने एक इंक है उसमें से अलग-अलग कलर हैं, उनको निकालना है, तो आपने ऐसे ऐसे डॉट लगा दिए, ये जो डॉट लगे हुए हैं ऐसे ऐसे डॉट लगा दिए। डॉट लगाने के बाद में ये नीचे एक यहाँ पे एक बीकर में रख दिया जहाँ पे पानी भरा हुआ था इस बीकर में, और कुछ दिनों के लिए छोड़ दिया, तो धीरे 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 आप देख पा रहे हो ये कलर है जो वो अलग होने लगता है। तो this is called the chromatography. I hope आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं डिस्टिलेशन। देखो डिस्टिलेशन का मतलब क्या होता है, मैं आपको बहुत इजी तरीके से समझा देता हूँ। Distillation is nothing but इवेपोरेशन का ही भाई बंद है ये, ठीक है। We can obtain salt from the salty water by the evaporation, but if you want both water and salt then you have to use the distillation. अब इसका मतलब क्या है? डिस्टिलेशन इज द, बोल सकते हो कि मौसी का लड़का है, किसका? इवेपोरेशन का। वहां पे क्या कर रहे थे इवेपोरेशन में? नमक और पानी के जो सॉल्यूशन था उसको लिया और पानी को उड़ा दिया, बिल्कुल हवा में उड़ा दिया, जाने दिया। लेकिन यहाँ पे पानी को भी आप बचा सकते हो। ऊपर क्या लगा देते हो, मान लो कुछ भी ऐसी ठंडी चीज़ लगा दी जो कि पानी जब भाप बन के उड़ेगा, स्टीम बन के उड़ेगा तो ठंडी चीज़ से टकराएगा और दोबारा से पानी बन, बच जाएगा और पानी को भी आप एक अलग कंटेनर में निकाल सकते हो। इसी प्रोसेस को डिस्टिलेशन बोलते हैं, बस, है ना। नाम थोड़ा सा डिफिकल्ट है बट चीज़ें बहुत ईजी है। अब हम देखेंगे दो लिक्विड्स को अलग करने की टेक्निक। दो लिक्विड्स को अलग करने का पहला तरीका होता है जिसको बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। डिस्टिलेशन तो पढ़ लिया, फ्रैक्शनल का मतलब क्या है? वो तो यूज हो रहा था सॉलिड और लिक्विड के mixture को अलग करने के लिए, लेकिन फ्रैक्शनल में क्या किया जाता है, जैसे एक ग्लास लिया आपने, ग्लास में आपने क्या डाला, थोड़ा सा पानी डाला, पैक बना रहे हो यहाँ पे, और उसमें डाल दिया थोड़ा सा अल्कोहल, ठीक है, पैक बन चुका है। अब जैसे ही आपने यहाँ पे अल्कोहल डाला, अब आपके दोस्त ने बोला नहीं मेरे को सिर्फ और सिर्फ अल्कोहल निकाल के दे। आप हो साइंस के स्टूडेंट, आपको साइंस में इंटरेस्ट है, आप लैब में जाओगे और ये रखोगे यहाँ पे पानी और अल्कोहल को रख दिया। इसके बाद में उसको गर्म करोगे। जैसे ही गर्म करोगे, गर्म करने के बाद में यहाँ पे आपने एक आइस का एक डब्बा लगा दिया जो ठंडा कर देता है। तो आपको पता है, आपको एक चीज़ पता है कि 100 डिग्री सेल्सियस जो होता है वो बॉइलिंग पॉइंट होता है किसका, वाटर का, और 78 डिग्री या उससे कम जो होता है वो होता है अल्कोहल का। तो आपने 78 डिग्री तक गर्म किया इसको, और 78 डिग्री तक गर्म करने पे क्या होगा, जो आपका अल्कोहल होगा वो उड़ने लग जाएगा। उड़ने के बाद में आपने उसको अलग से उड़ने लग जाएगा, पानी तो वहीं रहेगा क्योंकि उसका तो बॉइलिंग पॉइंट ही 100 है, आपने तो गर्म ही 78 तक किया है, तो जैसे 78 तक करोगे तो जो आपका अल्कोहल है वो उड़ के बाहर निकल जाएगा और उस, उसको आप सेपरेट कर लोगे, पानी इसमें बच जाएगा और आपके दोस्त को दे दोगे ये पकड़, ठीक है। अगला देखिए, जो पिछला वाला जो था ये था आपका टू लिक्विड्स का सेपरेशन, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन था, वो क्या था, ऐसे ऐसे लिक्विड्स जो क्या हो, मिजिबल हो, मतलब कि बिल्कुल मिल जाएं एक दूसरे से, उसको अलग करने का तरीका था। लेकिन ये जो सेपरेशन बाय फनल है वो ऐसे लिक्विड्स को अलग करने का तरीका है जो मिलते नहीं है। जैसे तेल में पानी मिला दिया, उसको अलग करना है तो आप क्या करोगे, you have to use the funnel. इस तरीके के एक फनल यूज करोगे, उस फनल में वो पानी और तेल का mixture डालोगे, पानी ऊपर तेल नीचे, और आप फनल को घुमाओगे, तेल को निकाल लोगे, पानी बच जाएगा। बस इतनी सी बात है। इसके बाद क्या है, इसके बाद कुछ नहीं है, चैप्टर खत्म हो गया। और चैनल को फटाक से सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो, लाइक कर दो, और मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि कैसी लगी वीडियो और किस टॉपिक पे आपको अगली वीडियो चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर लिख के बताओगे और इसको सब्सक्राइब ज़रूर करोगे, उससे मैं अगली वीडियो लेके आऊँगा इससे भी अच्छे वे में। Thank you very much everybody.